हालो दोस्तो आशा करता हूँ आप साब बढ़ी जाओंगे आपके अपने यूटीब चैनल यानी टॉक्स में आपका एक बार फिर से स्वागत है तो दोस्तो आश की इस वीडियो में हम डिसक्स करने बाले हैं इंगलिक्त चैनल की प्लेइलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी त्यारी को बुश्टब कर सकते हैं तो दोस्तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रेस्न से दोस्तो इन प्रेशनों में आपको best express the meaning यानि कि आपको synonym बताना है ये जो bird दिये हुए है इनका best meaning बताना है दोस्तो पहला जो bird दिया हुआ है बो दिया हुआ है tyranny, tyranny का जो अर्थ होता है दोस्तो बो होता है दोस्तो ऐसे बोल सकते हैं आपको बहुती cruel अत्यचारी या फिर assist बेवार करता है तो इसका जो सही synonym हो जाएगा दोस्तो वो हो जाएगा cruelty इसका option D जो है वो सही हो जाएगा cruelty अगला जो प्रेशन है diligent दोस्तो आपको diligent का सही synonym बताना है सही best express इसका word बताना है दोस्तो diligent जो होता है diligent का अर्थ होता है परिश्रम परिश्रमी या फिर महनती तो इसका जो option D है दोस्तो सही हो जाएगा industrious का अर्थ भी होता है दोस्तो महनती या फिर परिश्रमी और दोस्तो जो modest होता है वो आपको पता होगा इसका आर्थ होता है नमरता energetic तो उर्जावान intelligent इसका आपको पता है अगला प्रेशन है दोस्तो गार्नर तो आपको दोस्तो गार्नर का सही आर्थ बताना है तो दोस्तो जो गार्नर होता है इसका जो सही आर्थ होता है इसका होत तो दोस्तो जो pivotal होता है वो होता है निरनायक या फिर महतवपूर्ण तो दोस्तो इसका जो option B है वो सही हो जाएगा crucial crucial का अर्थ भी होता है महतवपूर्ण या फिर important अगला जो question है दोस्तो आपको breath का आपको breath का synonym बताना है तो दोस्तो जो इसका जो सही आर्थ होता है वो होता है जैसे क्रोधी या फिर गुसे में तो इसका option C जो है वो सही हो जाएगा दोस्तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी सी वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले अगला प्रेशन है तो दोस्तो आगे जो प्रेशन दिये हुए है इनमें आपको सही fill up करना है fill करने है fill in the blank तो जो प conform the other दोस्तो अगला जो प्रेशन है वह है his logic डासटAg याबन स depends दो दोस्तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा surprise the HIS magic surprised everyone including the expert तो इसका option C जो है वो सही हो जाएगा अगला जो प्रेशन है दोस्तो the audience dash dash at the end of the drama तो दोस्तो इसका जो सही आंसर होगा the audience applauded at the end of the drama applaud का मतलब होता है जैसे प्रसंसा करना तो audience applauded at the end of drama अगला जो प्रेशन है दोस्तो I want to have a dash dash of flats on rental basis तो दोस्तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा I want to have a set of flats on rental basis तो इसका option C जो है वो सही हो जाएगा अगला प्रेशन है you need dash dash shoes for walking in the hills तो दोस्तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा you need comfortable shoes for walking in the hills तो दोस्तो आपको जो पहड़ों में चलने के लिए जूते होने चाहिए आपके वो होने चाहिए comfortable यानि की अराम दाइक तो इसका option B जो है वो सही हो जाएगा अगला जो प्रेशन है दोस्तो ये जो प्रेशन है इनमें आपको error बताना है अगर आपको लगता है किसी प्रेशन में error है जो option में तो आपने उसको take करना है अगर नहीं है तो no error करना है तो जो पहला प्रेशन है दोस्तो I am not wealthy so I cannot afford to buy a expensive car तो दोस्तो इसमें जो error है वो part B में है option B जो है वो इसका सही हो जाएगा sorry option C जो है इसका सही हो जाएगा इसमें error है I am not wealthy so I cannot afford to bought a expensive car इसका second form का प्रेव किया जाएगा तो option C जो है वो इसका सही हो जाएगा अगला जो question है the man cannot live by bread alone तो दोस्तो इस जो question में error है इस question में वो है option A में the man में error है दोस्तो दा में की जागा यहाँ पर the man आएगा the man cannot live by bread alone अगला जो question है the blinds deserve our sympathy तो दोस्तो इसमें जो error है वो आपके option A में है the blinds में दोस्तो यहाँ पर blinds नहीं होगा यहाँ पर होगा the blinds deserve our sympathy अगला जो question है the audience are requested to be in its seats तो दोस्तो इसमें जो error है वो आपके part C में error है दोस्तो the audience are requested to be in its seat in its seat तो दोस्तों यहाँ पर sit नहीं दिया हुआ है तो इसका option C जो है वो सही हो जाएगा अगला जो प्रेशन है they walked besides besides each other in silence तो दोस्तों इसमें जो error है दोस्तों वो है option B में besides each other यहाँ पर besides का प्रयोग नहीं होगा यहाँ पर के लिए और जो besides होता है उसका होता है अतिरिक्त अर्थ होता है यह proposition से present था दोस्तों आफ जो question है आपको idiom बताना है इनमें idiom बताना है आपको दोस्तों to talk once head of दोस्तों इसके जो सही idiom होगा दोस्तों वो होगा to talk accessively तो इसका जो option D है वो सही हो जाएगा to talk once head off यानिकी to talk to talk accessibly अगला जो प्रेशन है to see eye to eye with तो दोस्तो to see to eye to see eye to eye with इसका जो सही answer हो जाएगा दोस्तो वो हो जाएगा to agree यानिकी आंखों में आंखे टाल के देखना आपने मुहाबरा पड़ा होगा इसका option ए जो है वो सही हो जाएगा to angry अगला प्रेशन है buns in a blue moon तो दोस्तो इसका जो सही अर्थ हो जाएगा नहीं sorry option हो जाएगा वो हो जाएगा option c on rare occasion तो यानिकी दोस्तो बहुत ही मतलब काफी समयवाद दिखना यानिकी on rare occasion अगला जो प्रेशन है दोस्तो बो है तो दोस्तो आपको इसका idiom बताना है तो दोस्तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option d to make oneself comfortable in another person home तो दोस्तो इसका option d जो है वो सही हो जाएगा अगला प्रेशन है be in the mirror तो दोस्तो इसका जो सही answer हो जाएगा वो हो जाएगा be in difficulties be in the mirror का सही जो idiom हो जाएगा वो हो जाएगा be in difficulties मुसीबत में होना तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें, थैंक्स पर वाचिंग, God bless you all